तो आज हम आये हैं एक नई जगे नई तो नहीं है हम काफी आते थे यहां पर लेकिन कोविट से पहले और यहां के मोमोज बहुत फेमस हैं यह है चनक्यपूरी तो यहां के मोमोज आज हम फिर खाने आया हैं बहुत टाइम के बाद आपको भी लेके चलती हूँ तो अगर आपको पसंद है इंडियन टाइप का चाइनीज फूड तो आपको चनक्यपूरी जरूर आना चाहिए क्योंकि यहां आपको बहुत ही ज़्यादा डिलिश्यस चाइनीज फूड मिलेगा बहुत ही कम प्राइस पे बहुत ज़्यादा महंगे नहीं है यहां के मिल जाएगी और पॉर्क भी अवेलेबल है तो प्री कोविड कोविड से पहले हम लोग काफी आते हैं यहां पे लेकिन अब काफी टाइम बाद आए हैं और थोड़ा चेंज लग रहा है क्राउड थोड़ा काम है बाकि यहां के मोमोस बहुत अच्छ थे चाइनीज ही अच यह यह इनकी रेड चिली चटनी बहुत ज्ञाद स्वाइसी होती है कुछ लोग तो सॉस के साथ मिक्स करके खाते हैं मैं इसको ऐसे खाते हूं तो यहां की जो most liked और most ordered चीज है वो है momos chicken momos चाहे वो fried हो या steamed हो दोनों ही तरह के बहुत अच्छे होते हैं और हमेशा दोनों ही ज़्यादा तर order किये जाते हैं और साथ में इनकी जो red chili चटनी है इसी के साथ crispy chicken भी हमने order किया था जो की बहुत ज़्यादा flavorful होता है बहुत टैंगी और बहुत ही delicious होता है बहुत सारे vegetables भी होते हैं उसमें सबसे छी चीज यह लगती है मुझे यहां की और उसके साथ cold ring तो you know must ही है hot favorite here fish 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 dolle दिनमी जूलराद चु्रिप संप चृप निश्के पर लोगती है ओर आ डचिंग क्रव करते है तो अगर आपको चाइनीज पसंद है, तो इस प्लेवर्फूल थे तो अगर आपको चाइनीज पसंद है, तो इस प्लेवर्ची लगए है। के पूरी बहुत ही टेस्टी होता है यहां का और बहुत रीजनेबल भी है और जो सिटिंग अरेंडमेंट है वो रेस्टरांट के अंदर बाहर तो है ही मतलब एक तो इनसाइट सिटिंग होती है एक वेरंडा में उनके और दूसरी है टोटली बाहर बाहर जो एक ओपन एरिया झीजने कर सक कर सकता है घहाँ कर किसी एक और लाग होती है किसी होती है दो फिए कर ये बाहर हर झालते है कि और एक प्योदोर से दूसरी घु höher है और येर भी हनुट उनसाइग होती है picture me 2 बहुत है टो समय और बहुत है